इतनी देर किसी को बैट के सुनना सबसे बड़ी बात ये हुती है क्योंकि जब वहाँ पे हम बैट के किसी को सुनते हैं तो इतना पेसेंस रखना बड़ता है ये मुझे लगता है और अचली मैं 26 साल की हूं 2011 में चलती ट्रेन से मुझे कुछ बदमासो ने, मैं बॉलीवाल चैंपियन भी रह चुकी हूँ, 2011 में चलती ट्रेन से मुझे भी बदमासो ने एक गोल चैन पहनी थी, चलती ट्रेन से उठा के बाहर फेग दिया था, लखना उसी दिल्ली आ रही थी, मैं, अब बहुत सारी ज वो चार-पास ने बाहर फिका, दुर्भाग ये था कि उसी समय दूसरी ट्रेक से ट्रेन आई, और मैं उस ट्रेन में टक रही, फिर नीचे गिरी, दोनों ट्रेन निकल गई, कुछ देर बाद मैंने हाथ को ऐसे रखके उठने की कोसिस किया, तो देखा कि मेरा पैर कट चु और जब पूरी रात चिलाते चिलाते इतना कि मुझे दिखाई भी देना बंद हो गया, जब ट्रेन आता था तो बाइब्रेट होता था, इतना ही नहीं, फ्री का इन्वेटेशन भी लोगों को मिल गया था, कुछ लोगों को, ट्रेक पे आपने गिने ट्रेन की ट्रेक पे चुछे देखे होंगे, मेरे कटे हुए पैर पे आग के मेरे पैर कुतर रहे थे, मेरे ब्रेन कॉंसेस मेरा पूरा काम कर था मेरे लेकिन बॉडी में कोई भी मुमेंट नहीं था, पूरे पल में वही चीजे सोस्टा, कैसे मैं अपने आपको कैसे बचा पाऊं, लेकिन आप ऐसे बीता, सुभगाओ अओलो मुझे अठाया, बरेली डिस्टिक होस्पिटल यूपी में है, वहाँ पे हुआ था यह, सुभगाओ अओलो मुझे उठाया, डिस्टिक होस्पिटल ली जाके, रखा तो फार्मसिस्ट, डॉक्टर, सियमे जितने लोग थे आपास बात मैंने बोला वहांपे कि सर्जे मेरा पुरा पैर कटा तब मैंने इतनी देर रिलवी ट्रैक पे थी मैं उस चीज को बरदास्के तो अभी तो अप मेरे अच्छी के लिए मेरे पैर कटेंगे शायद आपको यकीन नहीं होगा या फिर कभी आप लोगों ने इस चीज नहीं कि कोई डॉक्टर या फार्मासिस्ट अपना ब्लड दे के किसी पेसेंट को बचाया मेरी इस बात को सुनने के बाद वहां के डॉक्टर और फार्मासिस्ट दोनों ने एक एक यूनिट ब्लड दिया और मेरे पैर को बिना अनेस्थितिया अलग कर दिया गया आज भी मैं उस दर्द को महसूस करती हूँ जब भी मैं जब जब भूलती हूँ तब तब मैं उस चीजे महसूस करती हूँ उसके बाद जब बात मीडिया में याई लोगों को पता चला कि रुड़े मैं नाशनल प्लेयर है केजमसी किंग जोर्ज मेडिकल कॉलेज लखनू में अडमिट करें लखनू उसे फिर स्पोर्ट मिनिस्टर एम्स ट्रॉमा सेंटर देली तब तक सब ठीक्था चल रहा था प्लेयर होनी की वज़ा से अच्छा टीट में ला सुरू हुआ करीब चार महने में एम्स में रही एम्स में रहने की बाद में तुर्ण ठीक हुई करीब पचीस दिन बाद ठीक हुई न्यूज परदेञे बूद न्यूज पर में गोल गूळ लिख्या रही करोने मां के आस् knitting नहीं था रोने मां ट्रेंशी कूद गई उसका खंडन किया घरवालों ने फिर बोला गए रोने माँ सुसाइट करने गई थी जिस लड़की का सरीर का एक अंग कट चुका पूरी जिन्दिगी का पता ने एक वीलचेर या बैसाखी या पता यहां तक कि मेरे स्पाइन में तीन फैक्चर था कि जब जिस परिवार की एक यहांग इस लड़की का इस तरीके का सिचुएशन हुआ हो फिर भी कहते हैं कि जहां चाह होती वहां राह मिली जाती है एम्स के हॉस्पिटल के बैट पे मैंने डिसाइड किया क्योंकि अपनी बाते हम चिला चिला के करें सिस्टम के इतनी इतनी हाई लेबल की बाते हो रही थी कि हम एक मध्यमवर्गिय फैमिली से थे हम अपनी बाते चिला चिला के कह रहे थे लेकिन कोई नहीं सुन रहा था लेकिन कहते हैं मैंने अपने दिल दिमाग अंतर आत्मा से यह चीज सोच लेकि ठीए कि आज आपका दिन है जितना चाहो बोलो एक दिन तो मेरा दिन आने वाल मैं प्रूफ कर दूँगी कि मैं क्या हूं मैं क्या थी यह मैं प्रूफ कर दूँगी हॉस्पिटल के बड़ पे डिसाइड किा बॉली ब लाई लाइफ का सबसे अज़ तफ ऌगेम करने मैं तब मैं ने महांगट चुना हो मांगट मैने मांंट मेरे चुना कहने और करने में बहुत वर्क हो से जब मैं पात मैं मांटrative तो इसके लिए मुझे ट्राइ करना है. हर किसी ने मुझे बोला कि क्या है? पागल हो चुकी हो क्या? तुम्हारा धिमाग खराब हो चुका. तुम कभी नहीं कर सकती एक पैर अधिफीशल है, दूसरे में रोड है. तुम्हारे दिमाग खराब है, स्पाइन में भी फेक्चर है, तुम पागलोगे, चुप चाप, कोई नौकरी करो, जियो निया पाग करो, क्योंकि लोगों का सबसी बड़ा प्राब्लम यह होता, लोग फिजिकल देखते हैं, पैरों को मेरी अंतर आत्मा में क्या चल रहा तो सबसे बड़ा मोटिवेटर कौन होता, आप खुद, जिस दिन किसी भी लक्ष के प्रतियाप की अंतर आत्मा जाग गई, आपको कोई नहीं रोक सकता उस लक्ष को पाने में, यह मैं किताब से बाते नहीं बोल रही हूं, यह मैं एक एक पल, मैंने वुझ यह मैं कोई भी कि आप की बाते नहीं एक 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 पल आज जो मेरा 26 साल का experience है वो मैं बता रही हूं सिर्फ आपको, उसके बाद किसी तरीके से manage किया मैंने, भाई साब मेरा परिवार मेरा backbone था, भाई साब ने मुझे कहा कि मैडम बचहिंदरी पल जुनोंने 1984 में एवरेश समीट का उन से मिलत जब लोग यह सोसते हैं कि मुझे अपनी जिंदिगी के मेरे दिमाग मेरे दिमाग में सिर्फ दो चीजे चल रही थी, मुझे इनका जवाब कैसे देना है, और एवरेश समिट कैसे करना है, फस्तुरन गय बचहंदरी माम के पास, जब मेले माम ने फर्स टाइम जब मुझे कि पहली ऐसी महिला थी, जुन्होंने मुझे पे भरोसा किया था कि हाँ आरुने मा तुम कर सकती हो, मेरे लिए वही बहुत बड़ी चीज थी, प्लैनिंग भी कर ली, मैम भी मिल गई, सब हो गया, लेकिन जब उतरते हैं फिल्ड में तब पता चलता कि हम क्या हैं, रोड हे लोगों को दो मिनिट लगता था, मुझे तीन तीन घंटे लगते थे, क्योंकि मेरे राइट लेक की हड़ियां भी नहीं जुड़ी थी, लेफ्ट मेरा अटिफिशल लग चुका था, लेकिन स्टांप एकडम, रेड रेड उसकम तर घाव एकडम नए थे, मैं अगर पैर र मेरे दिमाग में हर बार यही बात चलती थी कि क्या है, मैंने एवरेस का प्लान किया, मैं इनके बराबर भी नहीं चल पा रही हूँ, खुद से संकल्प लिया कि कोई बात ने एक दिन ऐसा आएगा कि मैं इनसे पहले जाओंगी, और आपको श्याद या किन नहो आने वाले आठ महीने बाद, पुरा का पुरा वेट उठाके, बेस कैम से साथ निकलते और टॉप पहले पहले पहुचते, ऐसे करके देखते थी कि अरे यह लोग तो पीछी होती थी, उससे भी जादा मुझे खुशी तब होना सुरू हुआ, जब वो सारे लोग आके मुझे यह अधिए थी था कि दूसरे को समझा पाना, मैं नहीं समझा पाती कि भाई मैं कर सकती हूँ, जब मैं अवरेस के लेगे शेरपा होता, शेरपा को जब यह बात पता चला कि मैन अप्र अटिफिशल लेगा है दूसरे में राट बोला नहीं ले जा सकता, इसकी वज़े से तो किसी तरीके से मन, वाकई में जो टीवी में हम और उसमें फोटो में देखते हैं ब्लू और ग्रीन आइस हिला देने वाला होता, जितना सुंदर देखता उतना हिला देने वाला होता, जब मैं हमारे गुरुप में छे लोग थे, रौकी एरिया तक मैं सब से पहली थी, लेक कि अर्टिफिशल जैसी फ्रेंट पांटी मूँव हो जाता मेरा पैर, पैरी मूँव हो जाता था, शेरपा मुझे बोला नहीं हो सकता रुने मा जबरदस्ती मत करो, मैंने का कुछ ने, यह मेरा पैर मैं जानती हूं कैसे चलेगा, फैनली एक दो बार, तीन बार करने, चार सुमेट, अच्छे अच्छे माउंटेनियर, अच्छे अच्छे दिलेर के होसले धरे के धरे तब रह जाते हैं, जब अपनी आखों के सामने किसी को मरता देखता है, और दिमाग में बात जिसको डिसीजन मेकिंग, और दिमाग में बाते हैं जब यह आने लगती है, क्या, जिस चीज के लिए हम जा रहे उसी चीज के लिए आग मर रहा है। इसी चीज के लोग लिए गड़ चुके हैं। रात में क्लाइमिग, ज्यादा से जादा मौंटेनिंग रात मी की जाती है क्योंकि वैदर सांत होता है। मैं रात में निकली साउथ कोल से, कैंफ़ोर से, मेरी हैडलाइट जिधर ही हैडलाइट जा रहे थी, अधरी डेड़ बोड़ीग मुझे नजर आ रहे थी। मेरे रोंग्टे खड़े हो रहे थी, मैं जो समझ में नहीं आ रहा था, कि मैं करूँ तो क्या करूँ, इतना ही नहीं, मैं जिस रोप में थी, उसी रोप में जब मैं आगे जा रही हूं, और एक बांगलादेशी, उनका हाथ हलका हलका ऐसे हिल रहा, आँ, मुह से आवाज आ थी, मैं एक्सप्लेइन नहीं कर सकती, मुझे कितना डर लग रहा था, बार बार ये पला, ये बार बार मन में आती, इसका ऑक्सिजन खतम हुआ है, ये मर चुक है, लास्ट के सिचुएशन में, और हम कुछ नहीं कर पा रहे हैं, क्या करें, उसके बाद मैंने, दस से पंद किया है, मैं सब की लिए एवरेज सम्मिट करूँ और जिन्दा वापस जाओंगी, क्योंकि जैसा हम सोचते हैं, हमारी बाडी उसी तरीके से जनरेट करना सुरू करती है, मैंने डेड बाडी, क्योंकि जाई नहीं सकते थे किनारे से, उसी रोप में वो एंकर है, डेड सम्मिट के करीब जब मैं खुद पहुची, मेरे शिर्पा ने एक जोर से जटका मुझे दिया, कि अरुनेमा वापस चलो, तुमारा ओक्सिजन खतम हो रहा है, हिलेरी स्टिप के बाद एवरेज सम्मिट है, थोड़ा चलने पर एवरेज सम्मिट है, अगर कोई आप से ये आप अपने टार्गेट के इतने करीब होगर कोई आप से ये बोले के रड़ेजिए, मैं वापस चलो, कैसा लगता है, मैंने भी यही बोले हैं, क्या बोले हैं आप, मैं नहीं जाओंगी वापस, तुमारा जिन्दगी ही दुबारा ट्रा करना और एवरेज सम्मिट हो मैं बहुत अच्छी दरीकी से जानती थी, मेरा, मेरा, मुझे बैचहंदरी मैम ने भी एक बार बात समझाई थी, मेरी मा ने मुझे एक बात बताया था कि लाइट में कभी कभी situation ऐसी आती है, जब सिर्फ आप अकेले होते हो, बीसीजन सिर्फ आपको लेना होता है, जहां आपकी भी होना, खड़े होकर, हलका सा पीछे मुड़ कर देखना और यह सोचना, कि आप एक एक कदम चलके यहां तक पहुचे हो, सिर्फ अपना एक कदम आगे बढ़ाना, तुम देखना कुछ देर बात तुम टॉप पे होगी, मेरे दिमाग बे उनकी बाते वीडियो की चल रही थी, और सिर्फ एवरेस का टॉप चल रहा था, मैंने सिर्फ आ को पहले कंवेंस करने की कोसिज के, कि भाई चल, कुछ नहीं होगा, भाई चल, पैनली जब वो नहीं माना, मैंने एक कदम आगे बढ़ाया, डिसीजन लिया के नहीं जाना ही जाना है, आगे बढ़े करीब एक से डेड़ घंते बाद मैं टॉप पे थी, और इतना ही नहीं, इतना ही नहीं, आज भी मैं जितनी बार बोलती हूं, उतनी बार मैं महसूस करती हूं, अ मेरे रूंग्टे खड़े हो जाते हैं, मेरा तोनों हाथ उपर करके, जोर जोर चिलाने का मन कर रहा है, इतन इतनी जोर से चिला हूं, इतनी जोर से चिला हूं, कि सब को बता दू कि आज मैं टाप आप ता वर्ल्ट पे हूं, उन लोगों को बता दू जो लोग यह सोसते हैं, लड़की, दूसरे बिकलांग, तिसरे मेडल करास्पन, जो लोग एक बार हार के दुबारा लड़ना नही चाहते हैं, जो लोग हरने के बार सोसते हैं कि हम दुबारा कुछ कर नहीं सकते हैं, उन लोगों को मैं चिला चिला के टॉप से बताना चाहती थी, कि नहीं, आप सब कुछ कर सकते हो, सिर्फ एक सोच कि बिकलांग, हादमी यहां से होता है, यहां से नहीं, अगर यहां से ज अपना नाशनल फ्लाग का जो वैलू होते ना वो जो जो कहीं बाहर होते तो पता चलता है। मुझे भी बहुत खुशी हो रही थी फ्लाग को हाग किया और बोला फोटो कीचो बोला पागल होगा यह तेरा ओक्सीजन कभी भी खतम हो जागा नीचे चल तो फोटो कीच लो फोटो कीचा उसने वो तो अगली बर्ज इतना तेज गुसा हुआ मैंने उसको बोला कि भाई व खतम हो रहा है आज हम भी हंस रहा है आप लोगों के साथ क्योंकि यह पूरा उक्सीजन है और एट एट फोर एट की हाइट पे जब मुझे शेर्पा को बोलेगा भाई वीडियो बना तो तो परःशान हो जाए कर पादल हो चुगी कर तु मर जा यहां मैं जा रहा हो नीच मैं का नहीं कुछ नहीं होगा आप बनाओ वीडियो किसी तरीके से मनम मैं चार-पांच पेर बैटरी रख के लेके गए कि बिस्पोजल कैमरा एक अलग कैमरा की मिलम एक नहीं कारेगा तो दूसरा करेगा प्रपर ब्लैनिंग से शायद आप लोग भी सोचों कि वाकई में Like को इतना मड़वर रिस्क लेहन की क्या जवर्वत थी कि जिंदगी अभी बिजा सकती थिसकी लेकिन मैंने वह रिस्क लिया क्युकि मैं चाहती थी कही कही और दामाग मेरे बात आशू का फुका था कि मैं जिंदा वापस ना जाउ मैं चाहती ती कि अगर मैं जिनदा ना तो ये वीडियो मेरे इंडिया शेयर पासे मैंने यही बात बोली ये वीडियो अगर मैं जिन्दा नहीं जाती ये वीडियो मेरे इंडिया पहचा देना मेरे यूथ तक चला जागा क्योंकि मैं चाहती ही दिखी 11 April 2011 को मेरा एक्सिडेंट हुआ 21st May 2013 1055 पे में टॉप अप दा वर्ल पे थी अल्मोस्त एक से दो साल के अंदर कैसे कैसे यहां से यहां से मैंने यह चीज मैंने कभी भी काम्याब होने के मेरी वो जिन्दगी बन चुकी थी मेरा जुनून बन चुका था मेरा पैशन बन चुका अब मुझे लगता है किसी को भी अगर अपना लक्ष पाना है यहां से अगर वो पागल्पन जब तक नहीं आएगा तब तक नहीं होगा वो फैनली उसने वीडियो भी बनाया वीडियो बनाया वीडियो बनाया अब बोल रटाफा टरुनिमा नीचे भागो जब मैं तॉप पे थी तो कुछ लोग और भी थे लेकिन 10.55 पे मैंने अवरेस समीटे ग्यारा बजे के बाद अगर कोई अटांप करने की कोसिस करता उतों को सुसाइड अटांप बोलते हैं जैसे ही मैं नीचे चलना सुर्यू की मैं नेका भाई हाँ चल नीचे चलते हैं जादा से जादा मौते नीचे आते वक्त होती हैं एवरेस्ट पे जो मैं नीचे आ रही हूँ थोड़ा दूर ही मैं नीचे चली थे मेरा ऑक्सिजन पूरी दरीके से खतम सिर्फ ये सिर्फ अंदाजा लगा सकता कि जब ऑक्सिजन खतम हुआ क्या परिस्तिती रही हुग मै तो यकीन नहीं था कि तो अवरेस्ट कर पाएगी लेकिन फिर भी तो ने किया मैं चाहता हूं कि रिदमा जिंदा चल तू वापस उठ खड़ी हो मुझे खड़ा करने की वो कोसिस कर रहा था बार बार मैं खड़ी नहीं पा रही थी वाकई में दमी नहीं था लेकिन फिर भ पे ट्रैक पे उठ गंटे में पड़ी थी, फट्टी नाइन ट्रेन अपड़ाउन होई थी तो मेरा कॉंसेट तो चुका था इसका मतलब है कि उपर वाले ने कर मुझे कुछ बचाया है तो कुछ न कुछ इतिहास रचनी के लिए बचाया है तो कुछ ना कुछ इतिहास जाने लगा नीचे और वो फट्टा फट उसको लेकिया है मुझे लगाया उसने बोला है तो बहुत लगी है कि तुझे यहां पर अक्सिजन मिला है वाकई में उपर वाला भी चाहता कि तु जिंदा रहे वो मुझे बार लगी लगी बोल रहा था तो शायद आप लोग में है कि लग भी उसी का साथ देता है जिसके अंदर जीतने का जजबा है अगर आपके अंदर जीतने का जजबा नहीं है चारो तरफ सिर्फ बहाने होते हैं सिर्फ बहाने सिर्फ बहाने इतना सारा एक्ष्यूज होता साद मैं भी अगर वापस आ गई होती तो मैं बोल दीती म मेरा अक्सिजन कहता मैं, कोई मुझसे पूछने ना बचंदरी मन, मेरा परिवार, कोई भी मुझसे पूछने नहीं आता, लेकिन क्या कभी मैं अपने आपको समझा पाती, कभी नहीं। फैनली जो भी था लगभाग किसमत मैं नीची आ रही थी, बहुत खुष्टी, मौंटेन, डडब बोड़िस, मेरा शेर्पा, ये लोग थे, मैं किसी से औस शियर भी नी कर पारी थि कर शूespère किया किसी से औफ में रहे कर पार हुए थे फॉटाः फॉट मैंने नीचे हील मार यूट कर नीचे हा रहे थे एक एक मेरा प्रोस्थरिक लग पूरा का पूरा लगी निकल गया माइनस 60 डिगरी तक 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 अवरेस्ट पे मेरा हाथ वगएर यह सब ऐसे मुवमेंट ऐसे मुण नहीं रहा था ब्लड निकल नहीं लगा था यह सब यहात है मुझे सेट पासे मैं बोल रही है कि अरड़ी मेरा पैर कटा हुआ है अगर दिमाग में यह बात है कि मेरा हाथ भी नहीं नहीं तीन स्टेज होती है REM मेरा हो चुका था RED BLOCK VLUB को तो लग नहीं ना परेगा सो ब् famously दो था था जिसमे स मेरा कुँ हो बुण है इस में नहीं हो रहे है उतना अच्छा होगा. प्रॉस्थर्टिक लेग मेरा निकल चुका है, मैं रुकी हुआ, मेरा अक्सिजन चल रहा, बड़े मुस्किल से लख भागे किसमा जो भी था मुझे मिला था. सेर्पा मेरे आगे है, लास्ट मुइमेंट तक वो मुझे बोलेगा, रोने अपने आप आशोने कहीना कहीं से आई जाता है. दूसरे पल मुझे समझ में आ गया, कि रोने दोने से कुछने होगा, मैंने आशो को पोचा, और रोप जो मेरी रोप थी, रोप को पकड़ा, दूसरी हासते, रोप को पैर को घसीट घसीट के चलना से नहीं किया, क्योंकि मेरे पास यही था, यह तो दूसरा था, गिब अप कर दो, तो ऐँ चीज थी, पैर को घसीट घसीट चलना सुर्वा कुछ दूर नीचे चलने के आने के बाद, रोप था उसमें घुसे, पैर को खोला, सही किया, फिन नीचे चलना, कैम 4, to summit, summit to cam 4, 3,500 feet है, और इसमें टोटल जनरली लोग 16 से 17 घंटे में समिट कर लेते हैं, मुझे टोटल 28 घंटे लगे थे, हर माउंटेनियर चाहे बाहर का या फिर इंडिया का, हर किसी नीचे माल लिया था कि अरुडे माँ जिंदा वापस नहीं आएंगी, हर किसी नीचेज माल लिया था, लेकिन मुझे लग जब मैं वापस साउथ कोल पहुची, जब मैं टेंट का जीब खोला मैंने हर किसी ने का कि अरे, तू यहा है, हम तो सब सोच ले थे तू चली गई, हर किसी ने बोला था, फिर सब खुशी मना रहते हैं, तेक यह सब बताने का मेरा सिर्फ एक मकसद था, कि सब कुछ हम में है, हम जैसा चाहे वैसा कर सकते हैं, अल्रेडी टाइम हो चुका है, मैं एक चार लाइन की पंक्ती सिर्फ बोलूगी, मैं अचली मेरा एम है कि मैं वर्ल्ड के जो कॉंटिनेंट है, कॉंटिनेंट के हाइस्ट पीक समिट करूँ, एस्या का एवरेस हो चुका है, अफ्रीका के लिवन जारो हो चुका है, यॉरोप का अल्बूस हो चुका है, तेस्ट नोमर को मैं जारी हो ऑस्ट्रेलिया, हाइस्ट पीक के लिए, बस आप लोगो की गुडवेसे चाहिए, और चार लाइन, अभी तो इस बाज की असली उडान बाकी है, अभी तो इस बाज की असली उडान बाकी है, अभी तो इस परिंदे का इंतहान बाकी है, अभी अभी मैने लांगा है समूंदरों को, अभी तो पूरा आस्मान बाकी है, तांक्यू सो मच, थांक्यू, झाल